हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ Monthly Current Affairs सीरीज में मार्च मंथ का सेकंड पार्ट लेकर। देखिए, मई तक के पीडीएफ आपको 31 अगस्त को ही मिल गए थे। उसके बाद जून, जुलाई, अगस्त के पीडीएफ मैंने 3 दिन पहले ही आपको दिए हैं। तो अगर आपने पीडीएफ पढ़े होंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, अदरवाइज मैं वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, जितने कल तक हो जाएंगे मैं अपलोड कर दूंगा। पहला क्वेश्चन है, व्हील्स ऑफ लव प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया गया है टाटा मोटर्स द्वारा। ये देख लीजिए, व्हील्स ऑफ लव प्रोग्राम ये होलिस्टिक प्रोग्राम है जो कि वर्क फोर्स पे नए पेरेंट्स को सपोर्ट करने के लिए टाटा मोटर्स ने लॉन्च किया है, याद रखिएगा। टाटा मोटर्स के चेयरमैन कौन है? नटराजन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी चिद्भवानंद जी की भगवत गीता को किंडले वर्जन किसने लॉन्च किया है? तो स्वामी चिद्भवानंद की भगवत गीता का Kindle version prime minister Modi ji ने लॉन्च किया है। देख लेते हैं, स्वामी भग-, स्वामी चिद्भवानंद की भगवत गीता है ये, इसका किंडले वर्जन किसने? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च किया है। यानी आप डिजिटल फॉर्म में भी आप भगवत गीता पढ़ पाएंगे। स्वामी चिद्भवानंद जी श्री रामकृष्ण तपोवन आश्रम जो तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में है उसके फाउंडर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट को केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहते हैं। ये देख लीजिए, इंडिया का first dedicated express cargo terminal, क्या इंडिया का पहला डेडिकेटेड एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट को सपोर्ट करने के लिए केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर स्टार्ट कर दिया गया है। तो याद रखिएगा, इंडिया का पहला डेडिकेटेड एक्सप्रेस कार्गो टर्मिनल कहाँ स्टार्ट किया गया है? बेंगलुरु एयरपोर्ट पे। नेक्स्ट आर्टिकल है, स्वर्णिम इंटरनेशनल शिवरात्रि फेस्टिवल 21 इंडियन स्टेट में सेलिब्रेट किया गया। स्वर्णिम इंटरनेशनल शिवरात्रि फेस्टिवल को हिमाचल प्रदेश में सेलिब्रेट किया गया। कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। स्वर्णिम इंटरनेशनल शिवरात्रि फेस्टिवल, जयराम ठाकुर जो हिमाचल प्रदेश के उस समय क्या थे? चीफ मिनिस्टर, उनके द्वारा ये स्वर्णिम इंटरनेशनल शिवरात्रि फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है। इसमें शोभा यात्रा निकाली गई, जालेब, जालेब शोभा यात्रा कहाँ निकाली गई? हिमाचल प्रदेश में। उसके अलावा याद रखिएगा राई टेम्पल, ये भी, अ, स्वर्णिम इंटरनेशनल शिवरात्रि फेस्टिवल के दौरान चर्चा में रहा। नेक्स्ट आर्टिकल है, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे कब होता है? तो 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस होता है। क्यों होता है 15 मार्च को? लेकिन इंडिया में नाइनटीन एट, सॉरी इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में 1983 से हर वर्ष कंज्यूमर राइट डे मनाया जा रहा है। अच्छा, इस बार कंज्यूमर राइट डे का थीम क्या है? Tackle plastic pollution. 15 मार्च को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 15 मार्च 1962 को अमेरिका के उस समय के प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी ने पहली बार कंज्यूमर राइट्स पर स्पेशल मैसेज दिया था। नेक्स्ट आर्टिकल, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया किस कंट्री को पीछे करते हुए फोर्थ लार्जेस्ट फॉरेक्स रिजर्व वाला कंट्री हो गया है? तो रशिया को पीछे कर दिया था कुछ समय के लिए और फोर्थ लार्जेस्ट फॉरेक्स रिजर्व वाला कंट्री हो गया था इंडिया। हालांकि बाद में इंडिया ने, मतलब रशिया ने वापस पीछे कर दिया और इंडिया वापस फिफ्थ प्लेस पे आ गया। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व देखिए स्पेशल ड्राइंग वगैरह, राइट, गोल्ड और जो फॉरेन करेंसी होती है वो सब आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में आते हैं। चाइना के पास लार्जेस्ट फॉरेस्ट रिजर्व है, फिर जापान है सेकंड नंबर पे, स्विट्जरलैंड थर्ड नंबर पे, याद रखिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल है, मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा जॉब प्रोवाइड किसने किए हैं? तो छत्तीसगढ़ ने एमजी नरेगा के तहत सबसे ज़्यादा जॉब प्रोवाइड किए हैं। अपने टारगेट का 107% तक जॉब प्रोवाइड किया है मनरेगा ने। सेकंड नंबर पे वेस्ट बंगाल आया है, थर्ड पे आया है असम, बस इतना याद रखिएगा। एमजी नरेगा एक्ट पास हुआ 2005 में, स्कीम शुरू हुई 2006 में, पूरे देश में लागू हुई 2008 में, 2009 में इसका महात्मा गांधी नरेगा नाम पड़ा। 100 दिनों का रोजगार दिया जाता है। पहली बार ये एक्ट प्रपोज किया गया था 1991 में पीवी नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट में। राशिद खान वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है एक ही टेस्ट मैच में सबसे ज़्यादा बॉल फेंकने वाले। कहाँ से बिलोंग करते हैं? अफगानिस्तान के क्या है? स्पिनर हैं, ये हैं राशिद खान। वर्ल्ड में रिकॉर्ड बना दिया इन्होंने, 99.2 ओवर फेंक दिए हैं एक ही मैच में। इससे पहले शेन वॉर्न के नाम ये रिकॉर्ड था। तो राशिद खान टी ट्वेंटी में नंबर एक बॉलर हैं। Global Ayurveda event prime minister Modi ji ने कहाँ पे इनॉग्रेट किया है? तो केरला में इनॉग्रेट किया गया था ग्लोबल आयुर्वेदा इवेंट, बस इतना रखिएगा। Global Ayurveda event prime minister Modi ji ने केरला में इनॉग्रेट किया। तो न्यू नॉर्मल के विषय में लोगों को अवेयर किया गया कि भैया अब तो आपको दूर रह के ही आपस में लाइफ जीनी होगी। अच्छा, ये ग्लोबल आयुर्वेदा इवेंट ऑर्गेनाइज किसने किया? सिस्सा, centre for innovation in science and social action. सिस्सा कहाँ है? केरल में ही है। 2006 में स्थापना हुई थी। इस बार ग्लोबल आयुर्वेदा इवेंट का चौथा एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया है, इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड सर्वे ऑफ सीईओस, इसके तहत मोस्ट अट्रैक्टिव ग्रोथ डेस्टिनेशन कौन सी कंट्री है? वर्ल्ड सर्वे ऑफ सीईओस के हिसाब से US most attractive growth destination है, यानी कंपनीज यूएस की तरफ ज़्यादा भागती हैं। क्यों? क्योंकि कानून वहाँ के बहुत सिंपल हैं। इंडिया वर्ल्ड में fifth most attractive growth destination है, याद रखिएगा इंडिया की ranking fifth most attractive growth destination है, यूएस टॉप पे है। इंडिया ने किसको पीछे किया है? यूके को पीछे किया है, याद रखिएगा। पीडब्ल्यूसी द्वारा चौथा एनुअल ग्लोबल सीईओ सर्वे जारी किया गया है। क्या? चौथा एनुअल ग्लोबल सीईओ सर्वे जारी किया गया है, इसमें इंडिया पांचवा मोस्ट अट्रैक्टिव ग्रोथ डेस्टिनेशन है। सत्ताईसवां हुनर हाट किस शहर द्वारा होस्ट किया गया है? ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि सत्ताईसवां है या अट्ठाईसवां है, हालांकि भोपाल द्वारा होस्ट किया गया है। आपको याद रखना है हुनर हाट कौन सी मिनिस्ट्री ऑर्गेनाइज करती है? मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स। कौन सी स्कीम के तहत? उस्ताद स्कीम के तहत। फुल फॉर्म है upgrading the skills and training in traditional art craft for development. ये देखिए किसके लिए है? माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए है। हुनर हाट का इस समय थीम क्या है? Vocal for local. Next question है इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स कब ऑब्जर्व किया जाता है? 14 मार्च को international day of mathematics observe किया जाता है।
ये देख लीजिए, यूनेस्को द्वारा हर वर्ष 14 मार्च को international day of mathematics observe किया जाता है। इससे पहले ये पाई डे के रूप में, पाई आप समझते होंगे 3.14 जिसका मान होता है बाईस by seven sorry, international mathematics day 14 March को ऑब्जर्व किया जाता है। पहली बार पाई डे के रूप में 1988 में सेलिब्रेट किया गया था। थीम क्या है मैथमेटिक्स डे का? Mathematics for a better world, UNESCO याद रखिएगा। 1945 में स्थापना हुई थी, पेरिस में यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, डीजी है ऑड्रे अजोले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूपेक्स मिशन इसरो और किस स्पेस एजेंसी द्वारा ज्वाइंटली डेवलप किया गया है? लूपेक्स मिशन को इसरो और जाक्सा, जो कि जापान की स्पेस एजेंसी है, उसने इसरो और जाक्सा ने लूपेक्स मिशन अनाउंस किया है। लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन, यानी चांद का जो ध्रुव है उसका एक्सप्लोरेशन किया जाएगा। लूपेक्स मिशन मून के साउथ पोल पर पहुंचेगा 2024 तक। तो इसरो और जाक्सा का ज्वाइंट मिशन है। इसरो के विषय में आप जानते ही हैं, ये आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा। इसरो द्वारा एक sounding rocket R H five sixty भी लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया स्थापना कब हुई थी? 1861 को आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा एक एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है जो कि सरस्वती रिवर की स्टडी करेगी अगले दो वर्षों पर। ये जो कमेटी है एडवाइजरी, इसके हेड होंगे Prahlad Singh Patel. Archaeological survey of India ने 2017 में कहा था कि सरस्वती रिवर है और इसके लिए एक पैनल भी बनाया था, तो दो वर्षों तक उन्होंने एक स्टडी की। उसके बाद अब प्रहलाद सिंह पटेल की अध्यक्षता में एक एडवाइजरी कमेटी बनाई गई है जो सरस्वती रिवर के एग्जिस्टेंस पर रिसर्च करेगी। रिसर्च क्या करेगी, मतलब कि सजेशन देगी। आर्कियोलॉजिकल सर्वे सर्वे ऑफ इंडिया 1861 में स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। फाउंडर अलेक्जेंडर कनिंघम, जिनको फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी कहते हैं। डायरेक्टर जनरल कौन है? वी विद्यापति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भवानी देवी इंडिया की पहली तलवारबाज बनी है जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक के लिए, मतलब ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? भवानी देवी तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। इंडिया की एकमात्र आज तक की फेंसर है, यानी तलवारबाज हैं जिन्होंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। तमिलनाडु से चार्टेड अकाउंटेंट हैं भवानी देवी। ये देखिए भवानी देवी टोक्यो ओलंपिक के लिए, यानी ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली फर्स्ट एवर तलवारबाज फेंसर भवानी देवी, नाम याद रखिएगा। टोक्यो ओलंपिक जो हो रहे हैं वो बत्तीसवें ओलंपिक हैं समर। पहला कब हुआ था? पहला हुआ था 1896 में एथेंस में। या ये सारी चीजें याद रखिएगा, 1896 में हुआ था, 1894 में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेशनल वैक्सीनेशन डे किस डेट को मनाया जाता है? तो नेशनल वैक्सीनेशन डे ये हर वर्ष मनाया जाता है आपका 16 मार्च को। क्यों? क्योंकि 1995 में जो हमारा पोलियो प्रोग्राम लॉन्च हुआ था वो 16 मार्च उन्नीस सौ पंचानवे को ही लॉन्च हुआ था ओरल पोलियो वैक्सीन के लिए, इसीलिए आपका 16 मार्च को वैक्सीनेशन डे मनाया जाता है। ये मिशन इंद्रधनुष 25 दिसंबर 2014 को लॉन्च किया गया, जो कि वैक्सीनेशन से रिलेटेड था। इसमें 7 से लेकर 12 बीमारियों को शामिल किया गया था। टारगेट था 2020 तक 90% फुल इम्यूनाइजेशन का टारगेट अचीव करना। तो मिशन वैक्सीनेशन याद रखिएगा। आज पीआईबी और कल पीआईबी या Current Affairs कुछ नहीं पड़ेगा, सिर्फ Monthly Current Affairs की वीडियो ही पड़ेगी। हाल ही में ग्रैमी अवार्ड का कौन सा एडिशन लॉस एंजलिस में ऑर्गेनाइज किया गया? तो ग्रैमी म्यूजिक के अवार्ड है, सिक्सटी थर्ड तिरसठवां एडिशन वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है लॉस एंजलिस में। अमेरिकन म्यूजिक इंडस्ट्री का ये अवार्ड है, देखिए अमेरिकन म्यूजिक इंडस्ट्री का। एल्बम ऑफ द ईयर मिला है फॉकलोर को और song of the year I can't breathe. First Grammy award 1959 में अनाउंस किए गए थे। तो ग्रैमी अवार्ड का सिक्सटी थर्ड एडिशन दिया गया है लॉस एंजलिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, all India tourist vehicle authorisation and permit rule 2021 कब से इफेक्ट में आएगा? All India tourist vehicle authorisation and permit rule 2021 ये 1 अप्रैल 2021 से इफेक्ट में आ जाएगा। इसमें क्या होगा, जैसे ही आप फी डिपॉजिट करते हैं 30 दिनों के अंदर आपको एप्लीकेशन सबमिट करना होगा। बाकी आप 3 मंथ के लिए ऑथराइजेशन परमिट प्राप्त कर सकते हैं और ये 3 मंथ 3 वर्षों तक इसी मल्टीपल में हो सकता है। तो all India tourist authorisation and permit rule ministry of road transport highway ने दे दिए हैं, 1 अप्रैल 2021 से इंप्लीमेंट हो रहा है। नेक्स्ट आर्टिकल है, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 3000 रन बनाने वाले पहले बैट्समैन कौन बन गए हैं? विराट कोहली। 3000 रन बना लिए हैं इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। तो पहले बैट्समैन बन गए हैं विराट कोहली जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में 3000 रन बनाए हैं। इससे पहले Mithali Raj first Indian women थी जिन्होंने 10,000 इंटरनेशनल रन बनाए थे। International day of action for rivers ये किस डेट को ऑब्जर्व करता है? International day of action for rivers ये ऑब्जर्व करता है 14 मार्च को। इस बार चौबीसवां डे, चौबीसवां एडिशन मनाया गया है international day of action for rivers का। थीम क्या है? राइट्स ऑफ रिवर्स। क्या है? Rights of rivers. तो international day of action for rivers 14 March को मनाया गया है। 2020 में साहित्य अकेडमी अवार्ड से कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? तो 20 लोगों को साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2020, क्योंकि ये 2020 है इसलिए 20 लोगों को सम्मानित किया गया है, ऐसा बिल्कुल नहीं। देखिए अरुंधति सुब्रमण्यम, इनको सम्मानित किया गया है इनकी एक पोइट्री के लिए। नाम क्या है? पोइट्री कलेक्शन है when God is a traveller, English में इनकी पोइट्री है, इसीलिए अरुंधति सुब्रमण्यम को 2020 में साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। 20 लोगों को सम्मानित किया गया है साहित्य अकेडमी अवार्ड। देखिए लिटरेचर यानी साहित्य की फील्ड में जाता है 24 लैंग्वेज में। 24 लैंग्वेज में पहली बात तो एक आपकी वो 22 भाषाएं वो हो गई जो 8वें शेड्यूल में है, फिर इंग्लिश प्लस राजस्थानी, ये हैं आपकी भाषाएं जिसकी वजह से साहित्य अकादमी अवार्ड दिया जाता है, 1945 से दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूपीआई हेल्प, इसको किसने लॉन्च किया है? तो एनपीसीआई ने यूपीआई हेल्प नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। बस इतना ही याद रखिए, UPI help mobile app NPCI ने लॉन्च किया। National payment corporation of India 2008 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है, MD and CEO Dilip Asbe हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है world class winter sport academy किस स्टेट या फिर यूटी में स्टैब्लिश की जाएगी? World class winter sport academy ये जम्मू कश्मीर के गुलमर्गा में स्थापित की जाएगी। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर के गुलबर्गा में। ये देख लीजिए, government world class winter sport academy Jammu Kashmir के गुलमर्ग में स्थापित करने जा रही खेलो इंडिया मिशन के तहत। देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम की बात की जाए तो चौथा चौथा खेलो इंडिया यूथ गेम हरियाणा में होने वाला है। इससे पहले 2020 में तीसरा एडिशन हुआ था खेलो इंडिया यूथ गेम का गुवाहाटी आसाम में, जिसमें महाराष्ट्र विनर रहा था। खेलो इंडिया स्कीम आपको पता ही है, इसमें आठ वर्ष तक पाँच लाख पर एनम की फिनेंशियल असिस्टेंट दी जाती है खिलाड़ियों को, ताकि वो अपनी ट्रेनिंग को ढंग से कर सकें। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला नमक राइस फेस्टिवल कहाँ सेलिब्रेट किया गया? यूपी में काला नमक राइस फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया। यूपी में सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट है, one district one product scheme के तहत काला नमक राइस को वहाँ से चुना गया है, इसीलिए काला नमक राइस फेस्टिवल यूपी गवर्नमेंट ने सेलिब्रेट किया है। One district one product scheme सबसे पहले यूपी में स्टार्ट की गई थी 2018 से सिद्धार्थनगर में काला नमक राइस फेस्टिवल, सॉरी काला नमक सेलेक्ट किया गया 2018 में सिद्धार्थनगर से। तो काला नमक बस इतना याद रखिए, इसको बुद्धा राइस भी कहते हैं। बुद्धा राइस यूपी का है, सिद्धार्थनगर का। एरोमिक यानी सुगंध आती है, कुछ खास नहीं है। यूपी गवर्नमेंट द्वारा पहली बार one district one product scheme start की गई, फिर पूरे देश में अपना ली गई। और कुछ दिन पहले गुड़ महोत्सव, गुड़ महोत्सव को लखनऊ में सेलिब्रेट किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है Prince with a paint brush story of Raja Ravi Varma, इस बुक को किसने लिखा है? Prince with a paint brush story of Raja Ravi Varma, इस बुक को लिखा गया है, ये देखिए शोभा थरूर श्रीनिवासन, शोभा थरूर श्रीनिवासन द्वारा Prince with a paint brush ये बुक लिखी गई है। बस इतना, Prince with a paint brush Shobha Tharoor Srinivasan ने ये बुक लिखी है, पब्लिश की जाएगी रेड पांडा द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट सेंट्रल अमेरिकन कंट्री जिसको डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया फ्री घोषित किया है, एल सेल्वाडोर। एल सेल्वाडोर पहली मध्य अमेरिकी कंट्री है जिसको मलेरिया फ्री घोषित किया गया है डब्ल्यू एच ओ द्वारा। ये देख लीजिए, ये है El Salvador first Central American country जिसको मलेरिया फ्री घोषित किया गया है डब्ल्यू एच ओ द्वारा। मलेरिया फ्री किसी कंट्री को घोषित करने के लिए लगातार तीन वर्षों तक कोई भी मलेरिया का केस नहीं आना चाहिए। 2017 से एल सेल्वाडोर में कोई केस नहीं आया, इसीलिए इसको मलेरिया फ्री घोषित किया गया है। एल सेल्वाडोर की कैपिटल है सैन सेल्वाडोर, कोलोन इसकी करेंसी है, प्रेसिडेंट है नईब बुकेले, दोबारा प्रेसिडेंट यही बन गए हैं नईब बुकेले। डब्ल्यू एच ओ सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को स्थापना हुई, जिनेवा, जिनेवा में हेडक्वार्टर है, टेड्रोस एडहनम डी जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सैमसंग इनोवेशन लैब हाल ही में किस इंडियन सिटी में इनॉग्रेट की गई है? तो नई दिल्ली में एक सैमसंग इनोवेशन लैब स्थापित की गई है। ये देख लीजिए, सैमसंग इंडिया द्वारा सैमसंग इनोवेशन लैब स्थापित की गई है दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी में। बस याद रखिए, सैमसंग इनोवेशन लैब 1938 से स्थापित की गई, मतलब सॉरी सैमसंग 1938 में बना, साउथ कोरियन कंपनी है, सियोल में हेडक्वार्टर है। सैमसंग इनोवेशन लैब कहाँ पे है?
दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी में। अच्छा, ये सैमसंग इनोवेशन लैब सैमसंग के इनोवेशन कैंपस इनिशिएटिव का एक पार्ट है, पावरिंग डिजिटल इंडिया विजन, ये याद रखिएगा। यह क्वेश्चन है गौशाल कौशल्या शंकर, इनको I W O C award से सम्मानित किया गया, कहाँ से बिलोंग करती हैं? कौशल्या शंकर तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। कहाँ से? तमिलनाडु से। बस इतना देखिए, यूएस कॉन्सुलेट, यूएस कॉन्सुलेट द्वारा कौशल्या शंकर को international women of courage award से यानी I W O C award से सम्मानित किया गया है यूएस कॉन्सुलेट द्वारा। ये कौशल्या शंकर कौन है? Tamil Nadu based anti caste activist हैं या फिर ह्यूमन राइट डिफेंडर हैं कौशल्या शंकर। इनको इंडिया में जो यूएस कॉन्सुलेट है उसके द्वारा international women of courage award से सम्मानित किया गया है, यानी I W O C certificate दिया गया है। देखिए, करेजियस एक्टिविटीज के लिए दिया जाता है वुमेन्स को। कौशल्या शंकर तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं और ये यूएन कॉन्सुलेट जनरल जो चेन्नई में है उसने इनको सम्मानित किया है। International women of courage award 2007 से दिया जा रहा है, एनुअली वॉशिंगटन डीसी में इसका जो संस्था है वो देती है। आईसीसी द्वारा 8 वर्ष का बैन मोहम्मद नवीद सलमान भट्ट पर लगाया गया है। ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? मोहम्मद नवीद सलमान भट्ट, ये बिलोंग करते हैं अफगानिस्तान से। कहाँ से? अफगानिस्तान से। ये देख लीजिए, आईसीसी ने, सॉरी यूएई के प्लेयर है मोहम्मद नवीद सलमान भट्ट, यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात के प्लेयर हैं, इन पर 8 वर्ष का बैन लगाया है। तो आईसीसी यूएई के 2 प्लेयर्स पर 8 वर्ष का बैन लगाया। आईसीसी की बात करें, नौ, 1909 में स्थापना हुई, दुबई में हेडक्वार्टर है। मनु साहनी सीईओ थे इसके। चेयरपर्सन कौन है? ग्रेग बार्कले। अफगानिस्तान के स्पिनर राशिद खान ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है एक ही टेस्ट में मैक्सिमम ओवर फेंक के। Elliot, Elliot Page first transgender हो गई हैं जिनको टाइम मैगजीन के कवर पेज पर स्थान मिला है। एलियट पेज कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये बिलोंग करती हैं यूएस से। ये हैं एलियट पेज, फर्स्ट ट्रांसजेंडर हैं जिनको टाइम मैगजीन के फ्रंट कवर मतलब कवर पेज पे स्थान मिला है। ऑस्कर नॉमिनेटेड एलियट पेज को टाइम मैगजीन के फ्रंट कवर पे स्थान मिला है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था 2017 में यूएस मिलिट्री में कोई भी ट्रांसजेंडर नहीं होगा। Times magazine American news magazine है, 1923 से पब्लिश हो रही है। अमेरिकन एक्ट्रेस लवर्ने कॉक्स ये फर्स्ट ट्रांस वुमेन है जिनको 2014 में टाइम मैगजीन में स्थान मिला। इक्कीस एग्जीबिशन लोकल प्रोडक्ट्स को बढ़ावा देने के लिए किस इंडियन स्टेट ने ऑर्गेनाइज किया है? मणिपुर ने। मणिपुर ने ऑर्गेनाइज किया है माई ऑन 2021 एग्जीबिशन। मणिपुर के chief minister N Biren Singh ने लॉन्च किया है माई ऑन 2021। पर्पज है मणिपुर के जो लोकल प्रोडक्ट्स हैं उनको बढ़ावा दिया है, इसलिए उनकी प्रदर्शनी लगाई जाएगी। मणिपुर की बात करें तो ये मैप में देख लीजिए, ये है मणिपुर, वर्ल्ड का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क जिसका नाम है केबुल लामजाओ, वो मणिपुर में ही है। किसमें है? लोकटक लेक। लोकटक लेक जो है संगाई डियर्स के लिए फेमस है, याद रखिएगा। टेम्पल मैनेजमेंट सिस्टम हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? टेम्पल मैनेजमेंट सिस्टम को लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने, यानी कि टेम्पल के मैनेजमेंट की बागडोर अब गवर्नमेंट के पास होगी। तो temple management system Andhra Pradesh government ने लॉन्च किया है। इसके तहत सभी जो टेम्पल हैं वो एंडोमेंट डिपार्टमेंट के तहत कार्य करेंगे। तो Andhra Pradesh government temple management system launch किया है। आंध्र प्रदेश की कैपिटल 2024 तक आ-, हैदराबाद ज्वाइंट है, किसके साथ? तेलंगाना के साथ। हालांकि विशाखापट्टनम, अमरावती, कुर्नूल इसकी कैपिटल है, इसमें विशाखापट्टनम एग्जीक्यूटिव कैपिटल है।
चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी जी। गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। इंडिया का लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व जिसका नाम है नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, वो आंध्र प्रदेश में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस टेलीकॉम कंपनी ने 5G रेडियो सॉल्यूशंस के लिए माइक्रोसॉफ्ट, अमेजॉन वेब और गूगल के साथ पार्टनरशिप की है? तो इसको साइन किया है नोकिया ने। देखिए 5G cloud based, sorry cloud based cloud based 5G radio solution के लिए नोकिया ने Microsoft, Amazon web service, Google के साथ पार्टनरशिप की है। इसमें आर एन टेक्नोलॉजी का यूज करेगा। R A N, R N क्या है? देखिए मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम है जो कि रेडियो एक्सेस टेक्नोलॉजी इंप्लीमेंट करने के लिए जरूरी है। तो नोकिया ने इन तीनों के साथ पार्टनरशिप की है। याद रखिएगा नोकिया वर्ल्ड की पहली टेलीकॉम ऑपरेटर कंपनी है जो कि लूनर सरफेस यानी चांद की सतह पर फोर जी नेटवर्क प्रोवाइड करेगा। नोकिया फिनलैंड की कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इप्सा, इसका जो इप्सा है इसकी स्थापना किस डिक्लेरेशन के तहत की गई थी? तो इप्सा की स्थापना की गई थी ब्राजीलिया डिक्लेरेशन के तहत। इप्सा की चर्चा इसलिए है क्योंकि छठवीं मीटिंग हुई है इप्सा वुमेन फोरम की। इप्सा वुमेन फोरम की छठवीं मीटिंग हुई है। देखिए म्यूचुअल कोऑपरेशन के लिए इस दौरान बात की गई वुमेन सेंट्रिक खास करके ministry of women and child development यानी इसमें तिरुबन ईरानी ने पार्टिसिपेट किया। तो छठवां एडिशन हुआ इप्सा वुमेन फोरम का। इप्सा की बात करें 2003 में स्थापना हुई थी ब्राजीलिया डिक्लेरेशन के तहत। इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका ये तीन कंट्रीज इसकी मेंबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 के तहत वर्ल्ड की मोस्ट पोल्यूटेड सिटी कौन सी? तो वर्ल्ड की मोस्ट पोल्यूटेड सिटी है जिंगजियांग। ये देख लीजिए आप, world air quality report 2020 Swiss organisation I Q air द्वारा रिलीज की गई है, जिसमें वर्ल्ड की टॉप 30 यानी विश्व की सबसे ज़्यादा 30 पोल्यूटेड सिटीज़ की बात की है। अगर कैपिटल्स की बात करें तो दिल्ली मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल है। वहीं सिटीज़ की बात करें तो चाइना की जिंगजियांग सिटीज़ टॉप पे आती है जो कि पॉल्यूशन में नंबर एक है। चाइना के बाद, चाइना की जिंगजियांग के बाद क्या आता है? गाजियाबाद सेकंड नंबर पे है। तो देखिए चाइना की जिंगजियांग नंबर एक पे है और followed by nine Indian cities. Top ten में नौ तो इंडियन शहर हैं। हालांकि दिल्ली मोस्ट पोल्यूटेड क्या है? कैपिटल है। आई क्यू एयर एक Swiss air quality technology company है। बाकी कुछ जरूरी नहीं इंपॉर्टेंट इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है world energy transition outlook report किसने पब्लिश की? तो दो दिन पहले ही उसमें पढ़ाया था मैंने, किसमें? पीआईबी में। इरेना द्वारा world energy transition outlook report जारी की जाती है। बस इतना याद रखिएगा, इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी। हाल ही में बर्लिन एनर्जी ट्रांजिशन डायलॉग हुआ, उसी दौरान इन्होंने कहा, उन्होंने ये रिपोर्ट जारी की, world energy transition outlook report. देखिए इरेना की बात करें तो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 2009 में स्थापना की गई थी, अबू धाबी में हेडक्वार्टर है। टोटल 160 स्टेट्स यानी कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन इसकी मेंबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2021 का एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ ऑर्गेनाइज हो रहा है? तो न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज हो रहा है 2021 का एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप। इकतीसवां एडिशन है एशियन बॉक्सिंग चैंपियन का चैंपियनशिप का, न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज होगा। तो ओलंपिक गेम से पहले ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। तो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप पहली बार 1963 में हुई थी बैंकॉक थाईलैंड में, तब से ऑर्गेनाइज की जा रही है। इस बार इकतीसवां एडिशन हो रहा है एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप का नई दिल्ली में। Asian boxing championship nineteen sorry Asian boxing association जो कि इसको ऑर्गेनाइज करता है आईबीए, 1946 में स्थापना हुई थी, लुसाने स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट है उमर क्रेमलेव, उस दिन पहले ही अपॉइंट हुए हैं। तो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन याद रखिएगा, मैं एशियन बोल गया। My life in full, work family and our future, ये बुक किसने लिखी है? इंदिरा नूई ने। बस इतना, माई लाइफ इन फुल ये बुक लिखी है इंदिरा नूई द्वारा। इंदिरा नूई की बुक है my life in full. PepsiCo की चेयरपर्सन रह चुकी हैं, सीईओ रह चुके हैं इंदिरा नूई। नाम याद रखिएगा माई लाइफ इन फुल, बस इतना याद रखिएगा। आरबीआई द्वारा सभी बैंक से कहा गया है कि image based cheque truncation system सभी ब्रांचेस में इंप्लीमेंट करना है तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस से, तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस से। Image based C T S, C T S का full form cheque truncation system, इसको इंप्लीमेंट करना है। आरबीआई ने कहा है तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस से सभी बैंक्स को अपनी सभी ब्रांचेस में image based cheque truncation system यानी image based C T S implement करना है। बस इतना ही याद रखिएगा। ये जो चेक ट्रंकेशन सिस्टम होता है ये माइका टेक्नोलॉजी पे काम करता है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर। इसका भी फुल फॉर्म याद रखिएगा, magnetic ink character reader. RBI की स्थापना 1935 में हुई थी, आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा कोलकाता में हुई थी, हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर। 1937 में इसका हेडक्वार्टर कहाँ गया था? 1937 में मुंबई हेडक्वार्टर हुआ, तब से वहीं पे वर्तमान में twenty fifth RBI governor Shaktikanta Das. RBI ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हुरुन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट 2021, इन्होंने हाउस होल्ड की एक नई कैटेगरी आइडेंटिफाई की है, न्यू मिडिल क्लास। इसकी एनुअल सेविंग क्या होती है? तो न्यू मिडिल क्लास कैटेगरी, इसकी एनुअल सेविंग 20 लाख रुपए है। हुरुन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई है। इन्होंने एक नोवल हाउस होल्ड कैटेगरी को इंडिया में आइडेंटिफाई किया है, न्यू मिडिल क्लास। इसकी एवरेज से, सेविंग जो है 20 लाख पर एनम है, तो अपने आप में ही बहुत अच्छी बात है। अगर क्यूमुलेटिव हाउस होल्ड्स की बात करें तो लगभग 6 लाख, ये तो इंपॉर्टेंट नहीं, छोड़िए, ये भी नहीं ठीक है। हाँ, हुरुन रिपोर्ट दो ब्रॉड सेगमेंट्स में क्लासीफाई की जाती है जो कि वेल्दी हाउस होल्ड्स को बताती है। फर्स्ट वाला लोअर पार्ट होता है, सेकंड वाला अपर पार्ट होता है। तो एक नई category new middle class. Next question है, स्प्रिंटर एस धनलक्ष्मी ने द्युति चंद के नेशनल रिकॉर्ड को तोड़ दिया है वुमेन्स 100 मीटर स्प्रिंट फाइनल में। ये नेशनल एथलेटिक चैंपियनशिप में तोड़ा गया है। आपको बताना है एस धनलक्ष्मी कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये बिलोंग करती हैं तमिलनाडु से। नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप इसका 24वां एडिशन हुआ है पटियाला पंजाब में, याद रखना है आपको। नेशनल एथलेटिक चैंपियनशिप 24वां एडिशन पटियाला पंजाब में हो रहा था। उस दौरान एस धनलक्ष्मी ने, एस धनलक्ष्मी जो कि तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं, उन्होंने द्युति चंद जो कि राजस्थान से बिलोंग करती हैं, वुमेन 100 मीटर स्प्रिंट फाइनल में इनका नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया है। नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप की शुरुआत 1961 से हुई थी। द्युति चंद और एस धनलक्ष्मी, स्टेट याद रखिएगा, स्प्रिंटर हैं दोनों लोग। किस स्टेट के हाई कोर्ट ने कहा है कि ट्रांसजेंडर वुमेन्स को भी नेशनल कैडेट कोर यानी एनसीसी में भर्ती होने का अधिकार है? तो केरला हाई कोर्ट ने कहा है भाई ट्रांसजेंडर वुमेन भी एनसीसी में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। देखिए केरला हाई कोर्ट ने कहा है हीना हनीफा, हीना हनीफा की याचिका पर, ये हैं हीना हनीफा। देखिए नेशनल कैडेट कोर एक्ट कब पास हुआ था? 1948 में। नेशनल कैडेट कोर की स्थापना भी 1948 में हुई थी, याद रखना है। उसमें सिर्फ मेल्स और फीमेल्स के ज्वाइन करने का प्रोविजन है, लेकिन ट्रांसजेंडर के नहीं। केरल हाईकोर्ट ने कह दिया है भैया ये होना चाहिए। केरल के चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन, गवर्नर कौन? Arif Mohammad Khan. Silent Valley National Park, Mathikettan Shola National Park बहुत चर्चा में है, केरल में ही। और वेम्बनाड लेक इंडिया की लॉन्गेस्ट रामसर साइट है, वो भी केरल में है। कुछ दिन पहले ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल, इसको केरल के कोची में ही इनॉग्रेट किया गया था। किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर मोदी द्वारा। ग्लोबल इंटेग्रिटी प्रोग्राम, इसको फीफा ने किसके साथ मिलकर लॉन्च किया है? ग्लोबल इंटेग्रिटी प्रोग्राम को फीफा ने यूएनओडीसी के साथ मिलकर, UNODC. Global integrity programme FIFA ने United Nation Office on Drug and Crime के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज किया है। ये ग्लोबल इंटेग्रिटी प्रोग्राम का फर्स्ट एडिशन है, याद रखिएगा। बात करते हैं फीफा की, तो फीफा की Federation of International Football Association 1904 में स्थापना हुई थी, ज्यूरिख में हेडक्वार्टर है, याद रखिएगा। प्रेसिडेंट है गियानी इन्फेंटिनो। एम ए गणपति हाल ही में किसके किसके डायरेक्टर जनरल बने हैं? ये एनएसजी के, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के नए डायरेक्टर बने हैं M N M N Ganapati ji. ये देख लीजिए, ये हैं M A Ganapati ji, M N बोल गया मैं। आईपीएस ऑफिसर हैं, डीजी हैं नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के। एनएसजी की बात करें, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, ये 1986 में बनी थी, इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत आती है। और ये जो आपके एम ए गणपति हैं, इन्होंने बी एस सिद्धू को रिप्लेस किया है as DG of NSG. Next question है ग्लोबल रिसाइकलिंग डे किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ग्लोबल रिसाइकलिंग डे ये ऑब्जर्व किया जाता है 18 मार्च को, रिसाइकलिंग के विषय में लोगों को अवेयर करने के लिए। ग्लोबल रिसाइकलिंग डे का थीम क्या है? ग्लोबल रिसाइकलिंग डे का थीम है रिसाइकलिंग हीरोज, बस इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डॉन अंडर द डोम इस बुक को किसने रिलीज किया है? डॉन अंडर द डोम इस बुक को भगत सिंह कोश्यारी ने रिलीज किया, जो कि महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी ने ई, ई बुक रिलीज की है, नाम है डॉन अंडर द डोम। इसमें बताया गया Mumbai general post office building के विषय में बताया गया है। इस बुक को लिखा गया है वहां के पोस्ट मास्टर स्वाति पांडे के द्वारा ऑर्किडा मुखर्जी के साथ मिलकर। देखिए जो मुंबई का पोस्ट ऑफिस है तीन तरह के स्टोन से बना है, येलो स्टोन, बाकी वाइट स्टोन, ये बहुत ही ये है। Don under the dome release किया है भगत सिंह कोश्यारी ने। Ratle hydro electric power project किस रिवर पर है? झेलम रिवर पर है। झेलम पे ही, चिनाब पे देख लेते हैं थोड़ा सा, चिनाब पे sorry. Ratle Ratle hydro electric power corporation द्वारा हाल ही में जेवीसी के साथ पार्टनरशिप की, मतलब कि उसका अप्रूवल दिया गया है कि Ratle hydro electric project Jhelum river पर बन जाएगा किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में। आपको याद रखना है एट फिफ्टी गीगावाट, मेगावाट का, एट फिफ्टी मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है। एनएचपीसी द्वारा इसको बनाया जा रहा है रेटले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है कि winter sport academy world class Gulmarg में ओपन होगी। जम्मू कश्मीर आर्टिकल 370 एबोलिश हो गया, वर्तमान में लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा। इनमें से कौन सी कंट्री, इसमें से कौन सी यूरोपियन कंट्री आईएसए की नई मेंबर बनी है? तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है क्वेश्चन, हमें आईएसए के विषय में जानना चाहिए। देखिए International solar alliance COP 21 यानी 2015 में पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के तहत इसकी स्थापना की गई थी इंडिया और फ्रांस द्वारा, ज्वाइंटली स्थापना की गई थी। अब पहले कहा गया कि 121 कंट्री ही इसको ज्वाइन कर सकती हैं, वो जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में आती हैं। लेकिन कुछ समय पहले ही आईएसए को वापस, आईएसए फ्रेमवर्क को अमेंड किया गया और कहा गया कोई भी यूएन मेंबर इसको ज्वाइन कर सकता है। एग्जाम में आपसे ये पूछेंगे कि आईएसए फ्रेमवर्क अमेंडमेंट के बाद पहली कंट्री कौन सी थी जिसने इसको ज्वाइन किया, तो डेनमार्क थी, बस इतना रखिएगा। इटली ने ज्वाइन किया है तो इटली के विषय में पढ़ लेते हैं। रोम में इसकी, रोम इसकी कैपिटल है, करेंसी है यूरो। प्रेसिडेंट है सर्जियो मैटरेला, प्राइम मिनिस्टर है मारियो द्रागी। इटली के पास इस समय जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, याद रखिएगा। हुरुन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट 2020 अभी बताया मैंने आपको, इसमें किस इंडियन स्टेट ने फर्स्ट रैंक हासिल की है हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल के डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में? तो सबसे ज्यादा high net worth, high net worth individual कहाँ होंगे? महाराष्ट्र में है, ये तो बताने की बात ही नहीं है। चलिए देख लेते हैं। हुरुन इंडिया द्वारा वेल्थ रिपोर्ट 2020 जारी की गई है, ये नाइन्थ एडिशन है इस रिपोर्ट का, ध्यान से पढ़िएगा। महाराष्ट्र ने फर्स्ट रैंक हासिल की है, सेकंड आया है यूपी, थर्ड आया है तमिलनाडु। ये टॉप थ्री स्टेट याद रखिएगा हुरुन इंडिया के वेल्थ रिपोर्ट 2020 जिसका नाइन्थ एडिशन है। देखिए हुरुन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट में उन्हीं लोगों को कैलकुलेट किया जाता है जिनकी नेटवर्थ सात करोड़ से ऊपर है। तो महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा लोग हैं। महाराष्ट्र की जीडीपी भी हाईएस्ट है इंडिया में अगर देखी जाए। इंडिया की जीडीपी का सिक्सटीन परसेंट महाराष्ट्र से आता है और महाराष्ट्र की जीडीपी ग्रोथ रेट इंपॉर्टेंट नहीं है। हुरुन इंडिया 2012 से ये वेल्थ रिपोर्ट पब्लिश कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महाजन फील्ड फायरिंग रेंज सभी को पता है कहाँ पे है, कहाँ पे है? राजस्थान में। देवलाली महाराष्ट्र में है। Mahajan field firing range Jaisalmer में है। यहाँ से 130 एमएम के self propelled M forty C catapult gun इनका टेस्ट किया गया है। तो महाजन फील्ड फायरिंग रेंज अगर पूछेंगे तो पूछेंगे, नहीं तो नहीं पूछेंगे। कौशल मेला प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया है? तो ये ऑर्गेनाइज किया गया जम्मू में। कहाँ पे? जम्मू में। कौशल मेला ऑर्गेनाइज किया गया है स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री द्वारा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के पार्ट के तौर पर। लेह, जम्मू में नहीं, लेह में ऑर्गेनाइज किया गया है, लेह में। छोड़िए इसको। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ज्यादा इंपॉर्टेंट, 2015 में लॉन्च की थी। Ministry of skill development and entrepreneurship की स्कीम है। नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इसमें ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है, बस ध्यान रखिएगा। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे ये किस डेट को मनाया जाता है? तो मेरे ख्याल से हर वर्ष 18 मार्च को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे मनाया जाता है। देखिए वर्ल्ड में थर्टी सेवन पोजीशन पे है अगर डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग की बात करें। एशिया में सेकंड नंबर पे है और इंडिया में फर्स्ट नंबर पे है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। इस बार जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे है वो धूमधाम से मनाया गया क्योंकि मेक इन इंडिया को प्रमोट करना था। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को डिफेंस की फोर्थ आर्म भी कहते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 1775 में। हेडक्वार्टर है आयुध भवन कोलकाता। और वर्तमान में सीएमडी कौन है? डीजी और चेयरमैन कौन है? C S Vishwakarma ordnance factory board के।
लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म कहाँ कंस्ट्रक्ट हो रहा है? सिंगापुर में। बस इतना ही याद रखिए, लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर फार्म कहाँ कंस्ट्रक्ट हो रहा है? सिंगापुर में कंस्ट्रक्ट हो रहा है, बस इतना ही याद रखिएगा। सिंगापुर में largest floating solar farm. Singapore की कैप करेंसी है क्या? Singaporean dollar. प्राइम मिनिस्टर है ली जेन लूंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हसमतुल्लाह शहीदी ये फर्स्ट बैट्समैन हो गए किस कंट्री के जिन्होंने डबल हंड्रेड मारा है टेस्ट क्रिकेट में? तो हसमतुल्लाह शहीदी अफगानिस्तान के फर्स्ट बैट्समैन हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में डबल हंड्रेड मारा है। ये देखिए, हसमतुल्लाह शहीदी अफगानिस्तान के बैट्समैन है फर्स्ट जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में डबल हंड्रेड मारा है। ये है अफगानिस्तान की बात करें, ये है मैप में अफगानिस्तान, काबुल कैपिटल है। और अब, अब तो कुछ मतलब नहीं इन सब चीज़ों का, तालिबान हो गया वहाँ पे, ठीक है। मुल्ला बरादर वहाँ के प्रेसिडेंट बनने हैं, इतना याद रखिएगा। यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में किसने टॉप किया है? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 को फिनलैंड ने टॉप किया है। इंपॉर्टेंट ये है कि इंडिया की रैंक क्या है। देखिए, इंडिया ने वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में वन थर्टी नाइन्थ, एक सौ उनतालीसवीं रैंक हासिल की है इंडिया ने वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में। हालांकि 2020 में इंडिया की रैंक थी वन फोर्टी फोर्थ, इतना याद रखिएगा। तो इंडिया ने 5 प्लेसेस का इंप्रूवमेंट किया है, याद रखिएगा। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को टॉप किया है फिनलैंड ने, सेकंड है आइसलैंड और थर्ड है डेनमार्क। सबसे अनहैप्पी कंट्री कौन सी है? अफगानिस्तान। पाकिस्तान बहुत चर्चा में है क्योंकि इंडिया से अच्छी पोजीशन है इसकी, एक सौ पांचवें प्लेस पे है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में। अच्छा, ये जी, जो आपका अफगानिस्तान है मोस्ट अनहैप्पी क्यों है? अब तो पता चल ही गया, कुछ बोलने की बजाय। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को U N S S D S N द्वारा रिलीज किया जाता है एक सौ उनचास कंट्रीज के लिए। U N S S D N की बात करें, न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है, 2012 में स्थापना हुई। इंडिया की रैंक है one thirty ninth, last year one forty fourth. Indian athlete Avinash Sable एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है 3000 मीटर स्टीपल चेस इवेंट में। अविनाश साबले कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। ये हैं अविनाश साबले, इन्होंने नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप कहाँ हो रही है? पटियाला में हो रही है ना, 24वां एडिशन अभी पढ़ा मैंने। नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप में अविनाश साबले ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है 3000 मीटर स्टेपल चेस में। अविनाश साबले महाराष्ट्र के बीड डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में इंडिया को रिप्रेजेंट मतलब कि थर्टीन प्लेस पे रहे थे। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप याद रखना है दोहा में हुई थी, बाकी आप देख लीजिएगा। स्प्रिंटर एस धनलक्ष्मी द्वितीय चंद का रिकॉर्ड तोड़ा है इन्होंने, तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। S E R B women excellence award किसको दिया गया है? सोनू गांधी जी को दिया गया है मेरे ख्याल से, हाँ। S E R B women excellence award, S E R B मतलब science and engineering research board का वुमेन एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है डॉक्टर सोनू गांधी को, जो कि इस समय national institute of animal biotechnology में काम कर रही हैं। बस इतना रखिए, सर्व नेशनल ये जो आपका सर्व एक्सीलेंट सर्व वुमेन एक्सीलेंस अवार्ड सोनू गांधी को दिया गया है। National institute of animal biotechnology Hyderabad में है, Department of science and technology के तहत आता है, 2010 में स्थापना हुई थी। वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे किस डेट को मनाया जाता है? तो वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे 20 मार्च को मनाया जाता है। थीम तीन वर्षों के लिए 2021 से 2030 के लिए क्या है? Be proud of your mouth, world oral health day. इसको एफडीआई द्वारा मनाया जाता है। एफडीआई क्या है? वर्ल्ड डेंटल फेडरेशन है, जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। तो हेल्थ से रिलेटेड जो संस्था है उसका हेडक्वार्टर जिनेवा लगा दीजिएगा बिना सोचे समझे। Samia Suluhu Hassan first female leader बनी है किस अफ्रीकन कंट्री की? सामिया सुलुहु हसन तंजानिया की फर्स्ट फीमेल लीडर बनी है। ये है सामिया सुलुहु हसन, तंजानिया की छठवीं प्रेसिडेंट बनी है। नाम याद रखिएगा, सामिया सुलुहु हसन तंजानिया की छठवीं प्रेसिडेंट बनी है, फर्स्ट फीमेल लीडर है ईस्ट अफ्रीकन कंट्री की। ये है मैप में तंजानिया। कैपिटल क्या है? डोडोमा। करेंसी क्या है? तंजानियन सीलिंग। और जो सामिया सुलुहु हसन है छठवीं प्रेसिडेंट हैं तंजानिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस, ये भी 20 मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट इसी दिन जारी की गई। 20 मार्च को वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जारी की गई इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस वाले दिन। थीम क्या है? Keep calm stay wise be kind. ये है वर्ल्ड हैप्पीनेस डे का थीम। 2013 से शुरुआत हुई थी, यूएनजीए द्वारा अनाउंस किया गया था। 1945 में यूएनजीए की स्थापना हुई थी। वॉल्कन वोस्की अभी तक प्रेसिडेंट थे यूएनजीए के। चेंज हो जाएगा 76 में जो है अपकमिंग आपको जो Monthly Current Affairs आ रही है उसमें मिल जाएगा। इस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा माल न्यूट्रिशन को टैकल करने के लिए समार कैंपेन लॉन्च किया गया है। तो झारखंड ने लॉन्च किया है समार कैंपेन। ये देख लीजिए, झारखंड गवर्नमेंट द्वारा, झारखंड गवर्नमेंट द्वारा समार कैंपेन लॉन्च किया। समार का फुल फॉर्म है strategic action for elevation of malnutrition and anaemia reduction. तो समार कैंपेन किसने लॉन्च किया है? झारखंड ने लॉन्च किया है माल न्यूट्रिशन को टैकल करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, convergence energy services limited C A Gram Ujala programme किस स्टेट में लॉन्च किया है? तो सी ई एस एल द्वारा ग्राम उजाला प्रोग्राम बिहार में लॉन्च किया गया। कहाँ पर? बिहार में। बस इतना ही याद रखिए, सी ई एस एल जो कि ई ई एस एल की स्टेट रन आर्म है उसके द्वारा ग्राम उजाला प्रोग्राम लॉन्च किया गया बिहार में। High quality energy efficiency LED bulb जो है डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे रुपीज़ दस पर पीस पे, रुपीज़ दस पर पीस में। देखिए फर्स्ट फेज जो ये प्रोग्राम का है ये 15 मिलियन एलईडी बल्ब ग्राम उजाला प्रोग्राम के तहत डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे कई सारे स्टेट्स में। बिहार में शुरू हो गया Gram Ujala programme. Ministry of new and renewable energy के मिनिस्टर आर के सिंह ने लॉन्च किया था बिहार में, इतना याद रखना है। ई ई एस एल की बात करें 2009 में स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। वर्ल्ड स्पैरो डे किस दिन को मनाया जाता है? 20 मार्च, 21 मार्च को मेरे ख्याल से देख लेते हैं, 21 मार्च को शायद वर्ल्ड, सॉरी 20 मार्च को ही। World happiness day, world sparrow day same day है। I love sparrow इसका थीम था। तो first time world sparrow day 2010 में मनाया गया था। बैकयार्ड, जो बैकयार्ड बर्ड भी इनको कहते हैं, वर्ल्ड स्पैरो डे 20 मार्च को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यशस्विनी देशवाल फर्स्ट गोल्ड मेडल जीता है women's 10 metre air pistol final में। ये I S S F world cup के दौरान जीता है। I S S F world cup कहाँ हो रहा है? इंडिया में हो रहा है, न्यू दिल्ली में। I S S F world cup हो नहीं रहा, हो गया है। International shooting sport federation world cup New Delhi में हो रहा था, वहां पर 10 मीटर पिस्टल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है पहली बार यशस्विनी देशवाल ने। यशस्विनी देशवाल शूटिंग से रिलेटेड हैं। दिव्यांशु सिंह, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ये भी शूटिंग से रिलेटेड है। I S S F important है क्योंकि इंडिया वाले शूटिंग में बहुत चैंपियन है, लेकिन ओलंपिक में बहुत कम जीतते हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है I S S F, international shooting sport federation, 1904 में स्थापना हुई थी, म्यूनिख जर्मनी में हेडक्वार्टर है। I S S F के प्रेसिडेंट रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं व्लादिमीर लिजिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international day of forest, world forest day किस डेट को मनाया जाता है? तो वर्ल्ड फॉरेस्ट डे 21 मार्च को मनाया जाता है। थीम क्या है? फॉरेस्ट रीस्टोरेशन। बस इतना ही थीम याद रखिएगा, आगे नहीं जरूरत है आपको। तो international day of forest theme है फॉरेस्ट रीस्टोरेशन। फिर 21 मार्च को ही वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे मनाया जाता है। थीम क्या है? We decide. World down syndrome day का थीम है वी डिसाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 को ईयर ऑफ कल्चर इनमें से किसने घोषित किया है? तो 2021 को ईयर ऑफ कल्चर घोषित किया गया है एससीओ द्वारा। किसे? Shanghai cooperation organisation. देखिए इंडिया ने हाल ही में नौरोज जो फेस्टिवल एक्टिविटीज थी उसमें पार्टिसिपेट किया एससीओ के सेक्रेटरिएट बीजिंग। एससीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? शंघाई में नहीं, बीजिंग में है, याद रखिएगा। एससीओ ने 2021 को ईयर ऑफ कल्चर घोषित किया है, जिसमें कथक, योगा, इंडियन कई सारी चीजें रिप्रेजेंट की जा रही है। नौरोज एक पारसी न्यू ईयर है जिसको एससीओ ने हाल ही में सेलिब्रेट किया है, इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट किया। 21 को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया 2010 में नौरोज डे के तौर पर। तो मार्च 21 नौरोज डे के तौर पर मनाया जाता है। हालांकि इस बार मार्च 20 को मनाया गया। तो नौरोज का अपने आप में वो रहता है, स्प्रिंग के सीजन में मनाया जाता है, वो बात अलग है, हम लोग पढ़ चुके हैं। एससीओ की बात करें 2001 में स्थापना हुई, बीजिंग में हेडक्वार्टर है। देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज दो हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं व्लादिमीर लिजिन, और एससीओ इंडिया और पाकिस्तान एससीओ के मेंबर बने 2017 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, first Indian state to approve ethanol promotion policy. तो बिहार इंडिया का पहला स्टेट है जिसने एथेनॉल प्रमोशन पॉलिसी को अप्रूव किया। बिहार इंडिया का पहला स्टेट जिसने एथेनॉल प्रमोशन पॉलिसी को अप्रूव किया। 2018 में नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल आई थी, उसको देखते हुए बिहार ने अप्रूव कर दिया है। एथेनॉल का आपको टारगेट है, एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम 2003 में लॉन्च किया गया। 2022 तक 10% और 2025 तक पच्चीस बीस परसेंट तक एथेनॉल ब्लेंड करना है। बिहार दिवस 109वां मनाया गया 22 मार्च को, तो ये भी याद रखिएगा क्योंकि ब्रिटिश रूल से बिहार इसी दिन आज़ाद हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, world most dangerous road to drive किस कंट्री में है? सबसे ज़्यादा खतरनाक सड़कें हैं साउथ अफ्रीका में, इतना याद रखिएगा।
खास बात क्या है, वर्ल्ड की सेफेस्ट रोड कहाँ है? नॉर्वे में है, फिर स्वीडन में है, फिर है जापान में। इंडिया फोर्थ प्लेस पे है वर्ल्ड सेफेस्ट रोड के मामले में। तो वर्ल्ड की चौथी सबसे ज़्यादा सेफ रोड कहाँ है? इंडिया में है। सबसे खराब रोड है साउथ अफ्रीका में। सबसे सेफ रोड कहाँ है? डेनमार्क में। तो इंडिया की रैंक है फोर्थ सेफेस्ट रोड के मामले में, इतना याद रखिएगा। इसको World Health Organization Global Health Observatory data data repository के तैयार पे मतलब कि आधार पर तैयार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए मिलिट्री डायरेक्ट एक डिफेंस वेबसाइट है, उसके हिसाब से वर्ल्ड की स्ट्रॉन्गेस्ट मिलिट्री फोर्स कौन सी है? चाइना की जो मिलिट्री फोर्स है वर्ल्ड वर्ल्ड की स्ट्रॉन्गेस्ट है। भले ही यूएसए अपने ऊपर बजट बहुत खर्चा करता हो, लेकिन सेकंड प्लेस पे आती है यूएस की फोर्स, थर्ड पे आती है रशिया की, फोर्थ पे आती है इंडिया की। तो अल्टीमेट मिलिट्री स्ट्रेंथ इंडेक्स इसको मिलिट्री डायरेक्ट ने रिलीज किया है। इसके तहत चाइना की जो मिलिट्री फोर्स है सबसे ज़्यादा पावरफुल है, सौ में से बयासी। आपको याद रखना है कि सबसे ज़्यादा बजट 732 बिलियन यूएसए खर्च करता है, सेकंड पे 261 बिलियन चाइना खर्च करता है। इंडिया थर्ड नंबर पे है बजट खर्च करने में डिफेंस पर 71 बिलियन डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पब्बी एक एंटी टेरर एक्सरसाइज है 2021 में किस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा ऑर्गेनाइज की गई? पब्बी को एससीओ ने ऑर्गेनाइज किया, Shanghai cooperation organisation. India, Pakistan, China और अन्य कंट्रीज ने एससीओ की joint anti terrorism exercise Pabbi anti terror को पार्टिसिपेट किया। हाल ही में RATS regional anti terrorist structure, RATS किसका ग्रुप है? रैट्स एससीओ ग्रुप है। रैट्स की थर्टी सिक्स मीटिंग हुई है ताशकंद उज्बेकिस्तान में। देखिए एससीओ की प्रेसिडेंसी है उज्बेकिस्तान के पास, ये याद रखिएगा। तो रैट्स उसका ही पार्टिसिपेट है, मतलब पार्ट है। Pabbi anti terror exercise joint exercise है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की। और शंघाई के विषय में अभी हम लोग पढ़ चुके हैं। इंडिया ने नौरोज फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया, ईयर ऑफ कल्चर 2021 को शंघाई ने ही घोषित किया, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने। कमलप्रीत कौर ने टोक्यो ओलंपिक के लिए अपनी सीट बुक कर ली है, किस रिलेटेड है? तो बहुत फेमस हुई थी डिस्कस थ्रो में। फाइनल में हालांकि कुछ नहीं जीता था इन्होंने, बहुत पीछे रह गई थी, लेकिन कमलप्रीत कौर पंजाब से बिलोंग करती हैं, ये देख लीजिए टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया। टोक्यो ओलंपिक में भी इन्होंने बहुत बेहतर परफॉर्मेंस किया था। हाल ही में नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप का चौबीसवां एडिशन हुआ, कहाँ पे? पटियाला में। कमलप्रीत कौर ने उसने नेशनल रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया है। 2024 के ओलंपिक पेरिस में होने हैं, 2028 के लॉस एंजलिस में होने हैं, 2032 के कहाँ होने हैं? ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे हर वर्ष किस डेट को मनाया जाता है? तो 23 मार्च को मेरे ख्याल से वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे मनाया जाता है। ये देख लीजिए, डब्ल्यू एम ओ की स्थापना 23 मार्च को हुई थी, इसीलिए ये मनाया जाता है। थीम क्या है इस बार का? द ओशन और क्लाइमेट एंड वेदर, ये है डब्ल्यू एम ओ का थीम। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, यूएन की सिक्स नहीं पंद्रह स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएन की, उसमें से है डब्ल्यू एम ओ। तेईस मार्च उन्नीस सौ पचास को स्थापना हुई, जिनेवा में हेडक्वार्टर है, सेक्रेटरी है पिटेरी तलास। हर वर्ष तेईस मार्च को शहीद दिवस यानी मार्टर्स डे भी मनाया जाता है, क्योंकि इन तीन लोगों को फांसी दी गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल फिल्म अवार्ड हाल ही में इसका कौन सा एडिशन न्यू दिल्ली में कंडक्ट किया गया? तो सड़सठवां एडिशन नेशनल फिल्म अवार्ड का नई दिल्ली में हुआ। ये देख लीजिए, सड़सठवां नेशनल फिल्म अवार्ड कहाँ हुआ? नई दिल्ली में हुआ। Best feature film Marakkar lion of the Arabian sea, best actor Manoj Bajpayee for Bhonsle और Dhanush for Asuran, best actress Kangana Ranaut for Panga, the queen for Manikarnika, best Hindi film Chhichhore Sushant Singh Rajput को सम्मानित करने के लिए, बस यही माना है आप। तो sixty seventh national film award नई दिल्ली में हुए। नेशनल फिल्म अवार्ड की शुरुआत 1954 में हुई थी। डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स द्वारा दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोजोमी ओकुहारा, इन्होंने ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप के वुमेन्स टाइटल को जीत लिया है। कहाँ से बिलोंग करती हैं नोजोमी ओकुहारा? ये बिलोंग करती हैं आपकी जापान से। ये है नोजोमी ओकुहारा, जापान से बिलोंग करती हैं। All England badminton championship women's title को जीता है। बस इतना देखिए, नोजोमी ओकुहारा बैडमिंटन के प्लेयर है, कहाँ से? जापान से बिलोंग करती हैं। मेंस कैटेगरी में ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीता है मलेशिया के ली जी जिया ने। छोड़िए बस। ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप 1899 से हो रही, बर्मिंघम में हेडक्वार्टर है। नोजोमी ओकुहारा का नाम याद रखिएगा। इरडाई, इसकी स्थापना किसके वर्ष की थी? इरडाई की स्थापना 1999 में की गई थी, तब इसका हेडक्वार्टर कहाँ था? नई दिल्ली में था। Insurance regulatory and development authority of India IRDAI ने क्या किया? आरोग्य संजीवनी पॉलिसी में जो हेल्थ इंश्योरेंस प्लान है उसमें मैक्सिमम कवर 10 लाख तक का अनाउंस कर दिया है। वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना देखिएगा। IRDAI insurance regulatory and development authority of India 1999 में स्थापना हुई। हेडक्वार्टर कहाँ? वर्तमान में हैदराबाद में। 2001 में ये दिल्ली से हैदराबाद ट्रांसफर हुआ। चेयरपर्सन है सुभाष चंद्र खुंटिया। इरडाई एक्ट 1999 में पास हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे किस डेट को मनाया जाता है? तो हर वर्ष हर वर्ष 24 मार्च को वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे मनाया जाता है। 24 मार्च को ही क्यों मनाया जाता है? 1882, 1882 को रॉबर्ट कोच द्वारा टीबी के बैक्टीरिया की खोज की गई। रॉबर्ट कोच ने टीबी की बैक्टीरिया की खोज, याद रखना है, टीबी के बैक्टीरिया की खोज किसने की? रॉबर्ट कोच ने। कब हुई? 1882 में। इसीलिए 24 मार्च को वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे मनाया जाता है। थीम क्या है इस बार? The clock is ticking. Bacteria जनित रोग है, लंग्स को इफेक्ट करता है टीबी। टीबी देखिए इंडिया एलिमिनेट करना चाहता है 2025, जबकि डब्ल्यू एच ओ का टारगेट है 2030, यानी 5 वर्ष पहले। डब्ल्यू एच ओ 1945 में 1948 में स्थापना हुई थी। जेनेवा में हेडक्वार्टर है। डीजी है टेड्रोस एडहेनम, एथियोपिया से बिलोंग करते हैं। सौम्या स्वामीनाथन डेप्यूटी डीजी हैं, चेन्नई से बिलोंग करती हैं। इसरो की स्थापना कब हुई थी? 1969 में, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर की इसरो की स्थापना हुई थी। क्वांटम सैटेलाइट टेक्नोलॉजी का यूज किया है और 300 मीटर दूरी से, यानी 300 मीटर की दूरी से सक्सेसफुली क्या कर लिया है? कम्युनिकेशन कर लिया है, इसीलिए चर्चा में है। तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर द्वारा सक्सेसफुली कम्युनिकेशन किया गया है। क्वांटम सेट, क्वांटम कम्युनिकेशन, क्वांटम यानी बहुत सिक्योर कम्युनिकेशन। अच्छा, वर्ल्ड का पहला क्वांटम सैटेलाइट चाइना ने डेवलप किया था, याद रखिएगा। इसरो ने अनाउंस किया है कि वो एक स्पेस टेक्नोलॉजी इंक्यूबेटर सेंटर स्थापित करने जा रहा है एनआईटी राउरकेला में, याद रखिएगा।
इसरो की स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है, चेयरपर्सन है के सिवान। इसरो की स्थापना की थी विक्रम साराभाई ने, फादर ऑफ इंडियन स्पेस। किस स्पेस एजेंसी द्वारा 38 फॉरेन सैटेलाइट्स को छोड़ा गया है जो कि 18 कंट्री से हैं? तो रॉसकॉस्मोस कहाँ की है? रशिया की स्पेस एजेंसी है, उसने 38 सैटेलाइट छोड़े हैं। कितने? 38 सैटेलाइट छोड़े हैं। इंपॉर्टेंट ये है, ट्यूनीशिया का सैटेलाइट छोड़ा है। ट्यूनीशिया अरब कंट्री है, पहली बार इसने सैटेलाइट बनाया है ट्यूनीशिया का। चैलेंज वन नाम याद रखिएगा, एकमात्र अरब कंट्री जहाँ पे डेमोक्रेसी आई अरब क्रांति के बाद, वो ट्यूनीशिया ही थी। और ट्यूनीशिया ने क्या किया? चैलेंज वन नाम का सैटेलाइट, नाम याद रखिएगा सैटेलाइट का। रशिया की बात करें, कैपिटल मॉस्को, करेंसी क्या है? रशियन रूबल, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। रशिया की पार्लियामेंट ड्यूमा है और जापान की डाइट। देखिए जापान का मैप है पतला सा, यानी टाइट है बिल्कुल, तो उसकी पार्लियामेंट का नाम है डाइट। और ड्यूमा यानी रशिया का मैप बहुत बड़ा है, इसलिए वो ड्यूमा डोम के आकार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India first government run ambulance network for animal. India India में पहली बार गवर्नमेंट द्वारा संचालित एम्बुलेंस नेटवर्क फॉर एनिमल किस स्टेट ने लॉन्च किया? आंध्र प्रदेश ने। बस इतना ही याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश द्वारा इंडिया का पहला government run ambulance network animals के लिए लॉन्च किया गया है। ठीक है, देखिए तीन मित्र अपॉइंट किए गए हैं इंडिया में, स्वास्थ्य मित्र राजस्थान ने, किसान मित्र हरियाणा ने, हरियाणा ने और आरोग्य मित्र आंध्र प्रदेश ने। ये तीन मित्र भी याद रखिएगा। किसान मित्र खासकर क्योंकि आप नाबार्ड का पेपर देने जा रहे हैं। सिंहराज इंडिया के पहले पैरा एथलीट, इंडिया के पैरा एथलीट हैं जिन्होंने 2021 के para shooting world cup UAE में गोल्ड मेडल जीता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? सिंहराज, सिंहराज एमपी से बिलोंग करते हैं। ये है सिंहराज, एमपी से बिलोंग कर रहे हैं, करते हैं, पैरा एथलीट हैं। शूटिंग जो पैरा एथलेटिक्स वर्ल्ड कप हो रहा है शूटिंग में नाइन्थ एडिशन यूएई में, वहाँ पर गोल्ड मेडल जीता है। यूएई में हो रहा है तो यूएई में याद रखिएगा। अबू धाबी कैपिटल करेंसी क्या है? दिरहम। खलीफा बिन जायद अल नहयान यूएई के प्रेसिडेंट है। अच्छा, ये para shooting world cup ninth edition है, पहला कब हुआ था? 1994 में ऑस्ट्रिया में हुआ था, ये जरूर याद रखिएगा, para shooting world cup. Next question है, जस्टिस एनवी रमन्ना किस नंबर के चीफ जस्टिस बने इंडिया के? Forty eighth chief justice of India justice N V Ramana. ये हैं justice N V Ramana, supreme court of India के नए चीफ जस्टिस बने हैं, प्रेसिडेंट ने इनको शपथ दिलाई है। अच्छा, कौन से आर्टिकल के तहत सुप्रीम कोर्ट का प्रोविजन है? आर्टिकल 124। जस्टिस 47 जो चीफ जस्टिस है एस एस बोबड़े, उनका रिटायरमेंट हो गया, ठीक है, 65 तक की एज तक ही कोई चीफ जस्टिस बना रह सकता है, तो उनके सक्सेसर के रूप में 48 chief justice of N V Ramana ji बने हैं। आर्टिकल 124 के तहत प्रेसिडेंट जो है सुप्रीम कोर्ट में जजेस का अपॉइंटमेंट करता है। इंडिया के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? हीरालाल जे कानिया, एच जे कानिया। देखिए बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, इनको ट्रिब्यूट देने के लिए मोइत्री नाम का एक राग किसने कंपोज किया है? तो मोइत्री राग ये कंपोज किया गया है पंडित अजय चक्रवर्ती द्वारा। पंडित अजय चक्रवर्ती द्वारा मोइत्री नाम का एक राग कंपोज किया गया बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को सम्मानित किया गया। तो बांग्लादेश के फाउंडर बंगबंधु ये है शेख मुजीबुर रहमान। मोइत्री राग बनाया है अजय चक्रवर्ती, जो कि कहाँ से बिलोंग करते हैं? वेस्ट बंगाल से।
ये मोती राग तीन भाषाओं में है। गांधी पीस प्राइज 2020 का किसको मिला है? बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया के ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में गोल्ड मेडल जीता है। शूटिंग से है और एमपी से है, बस इतना याद रखिएगा। और कुछ और पढ़ाने की जरूरत नहीं, क्योंकि आईएसएसएफ वर्ल्ड कप कहाँ हुआ है? नई दिल्ली में हुआ है। International shooting sport federation Munich में हेडक्वार्टर है, व्लादिमीर रिजिन इसके हेडकर हैं। ये हैं आपके ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर, एमपी से हैं और क्या हैं? शूटर। यह क्वेश्चन है, वर्ल्ड की पहली शिप टनल किस कंट्री बनाई गई है? तो नॉर्वे में विश्व की पहली शिप टनल बनाई गई है। ये देख लीजिए, नॉर्वे कोस्टल एडमिनिस्ट्रेशन ने ग्रीन सिग्नल हासिल कर लिया वर्ल्ड की पहली शिप टनल के लिए। इसका नाम होगा इस्ताद शिप टनल, बस नाम याद रखिएगा। नॉर्वे शिप टनल 1.7 किलोमीटर लंबी होगी, बस इतना ही याद रखिएगा। इस्ताद हैवेट सी में वर्ल्ड की पहली शिप टनल। नॉर्वे की बात करें, कैपिटल हो, करेंसी क्या है? नॉर्वेजियन क्रोना। एर्ना सोलबर्ग यहाँ की प्राइम मिनिस्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन कोस्ट गार्ड शिप वज्र को कहाँ पर इंडक्ट किया गया, कमीशन किया गया है? तो चेन्नई में वज्र को कमीशन किया गया है फॉर्मली। यह है आईएनएस वज्र, इंडियन सॉरी आईसीजीएस है, इंडियन कोस्ट गार्ड शिप है आईएनएस वज्र, इसको चेन्नई में कमीशन किया गया है। देखिए एलएनटी द्वारा टोटल सेवन ऑफशोर पेट्रोल वेसल बनाया है। आईसीजीएस वज्र छठवां ऑफशोर पेट्रोल वेसल है, याद रखिएगा। तो ये आईसीजीएस वज्र हाल ही में कमीशन किया गया चेन्नई में। इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें, 1978 में स्थापना हुई थी, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तहत आता है। के नटराजन इसके हेड हैं और मोटो है वयम रक्षाम, वी प्रोटेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा, किस स्टेट गवर्नमेंट को ट्यूबरकुलोसिस को कंट्रोल करने के लिए government honour, junior government honour से सम्मानित किया गया है? तो केरला को टीबी कंट्रोल के लिए यूनियन गवर्नमेंट सम्मान दिया है। ये देख लीजिए, यूनियन गवर्नमेंट का ऑनर से सम्मानित किया गया केरला को ट्यूबरकुलोसिस को कर्व करने के लिए, बस इतना याद रखिएगा। ये तो पूछेंगे नहीं पाँच वर्ष में पाँच परसेंट के हिसाब से, हाँ दो हज़ार पच्चीस तक। देखिए पूरा देश का टारगेट है दो हज़ार पच्चीस तक टीबी केसेस में एट्टी परसेंट तक कमी करना, जो कि यूएन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के पाँच वर्ष पहले ही अचीव कर लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई एक्सपीरियंस विद साइलेंट, ये बुक किसने लिखी है? तो इस बुक को लिखा है समीर सोनी ने। सब लोग समीर सोनी का नाम जानते होंगे। माई एक्सपीरियंस विद साइलेंस, बस इतना याद रखिए, समीर सोनी की बुक है एंजाइटी और सेल्फ डिस्कवरी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड वर्ल्ड का नहीं, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन हाल ही में पर्यटन के लिए खोल दिया गया है, किस स्टेट या यूटी में है? जम्मू कश्मीर में है एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन, बस इतना याद रखिए। ये है एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन, हाल ही में पर्यटन के लिए खोल दिया गया है। जबरवान हिल्स पे है, जबरवान हिल्स पे है। बकरवाल कम्युनिटी जम्मू कश्मीर में है। पश्मीना शॉल जो थारपारकर गोट से आती है, थारपारकर गोट बोल रहा हूँ, चांगथांगी गोट से आती है, वो भी जम्मू कश्मीर में। और largest tulip garden of Asia, इसका नाम है Indira Gandhi memorial tulip garden, इसको दो हज़ार आठ में बनाया गया था।
चीफ मिनिस्टर वहाँ के गुलाम नबी आज़ाद द्वारा। अब ओपन कर दिया गया लोगों के लिए। जबरवान रेंज पे है एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन। बाकी ये आप पचास बार पढ़ चुके हैं, क्या मतलब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international day of remembrance of the victim of slavery किस डे को मनाया जाता है? International day of remembrance of the victim of slavery पच्चीस मार्च को मनाया जाता है। थीम है ending slavery's legacy of racism, बस इतना है, ending slavery's legacy of racism. International day of remembrance of the victim of slavery पच्चीस मार्च को मनाया जाता है, दो हज़ार आठ से मनाया जा रहा है। ये देख लीजिए, दो हज़ार पंद्रह में permanent memorial UN headquarter unveil किया गया, उसका नाम था आर्क ऑफ रिटर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन, वनधन विकास योजना को इंप्लीमेंट करने में चैंपियन स्टेट कौन इमर्ज हुआ है? तो मणिपुर चैंपियन स्टेट रहा है वनधन विकास योजना को इंप्लीमेंट करने में। वनधन विकास योजना ट्राइफेड की योजना है। वनधन विकास स्कीम को मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के तहत ट्राइफेड द्वारा दो हज़ार अठारह में लॉन्च किया गया था। पर्पस क्या था? ट्राइबल प्रोडक्ट का वैल्यू एडिशन करना और ट्राइबल इनकम को इंप्रूव करना। तो ये दो हज़ार अठारह में लॉन्च की गई वनधन विकास योजना, इसको अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में मणिपुर में लॉन्च किया गया और मणिपुर में ढंग से वनधन विकास स्कीम को इंप्लीमेंट किया गया। ये है मणिपुर, आप जानते ही हैं, और बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है वनधन विकास के अंदर कितने स्थापित किया गया, ठीक है। वनधन विकास योजना ट्राइफेड की है, मणिपुर ने टॉप किया है। मणिपुर में आप पता ही है वर्ल्ड का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क मणिपुर में ही है। अगला क्वेश्चन है, यू आई डी ए आई के नए सी ई ओ कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो यू आई डी ए आई के नए सी ई ओ ये देख लीजिए अपॉइंट किए गए हैं सौरभ गर्ग। सौरभ गर्ग ये हैं सौरभ गर्ग, ये U A I D A I के नए सी ई ओ अपॉइंट किए गए हैं। वर्तमान में ओडिशा कैडर के आई ए एस ऑफिसर हैं नाइनटीन नाइनटी वन में के। अच्छा, U I D A I के इससे पहले सी ई ओ कौन थे? पंकज कुमार। सौरभ गर्ग ने उनको रिप्लेस कर दिया है। यू ए ये जो unique identification authority of India है, दो हज़ार नौ में इसकी स्थापना की गई थी, प्लानिंग कमीशन के तहत कार्य करती थी। बाद में दो हज़ार सोलह में इसको स्टैचुरी पावर दे दी गई। यू आई डी ए आई कौन से मिनिस्ट्री में आता है? Ministry of electronics and information technology. Aadhaar act दो हज़ार सोलह के तहत इसको जो है स्टैचुरी पावर दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फास्टैग एन एच ए आई द्वारा किस वर्ष से रोल आउट किया जा रहा है? तो दो हज़ार सोलह में, अप्रैल दो हज़ार सोलह में फास्टैग रोल आउट किए गए। देखो government G P S based toll connection को रोल आउट करने जा रहा है सभी। ये जो दिल्ली टू मुंबई ई हाईवे है इसमें सारे G P S based toll connection हो जाएंगे। खैर वो इंपॉर्टेंट नहीं है, आप फास्टैग देखिए। अप्रैल दो हज़ार सोलह में लॉन्च हुए, एक दिसंबर दो हज़ार सोलह से कंपलसरी हो गया नई कार पे सभी पर। ये पाँच वर्ष के लिए वैलिड होता है, सात कलर्स में आता है, ठीक है। व्हीकल्स की कैटेगरी को बताते हैं कलर्स। अगला क्वेश्चन है, एवरी ईयर जो अर्थ आवर डे है वो किस मंथ के लास्ट सैटरडे को मनाया जाता है? तो मार्च मंथ के लास्ट सैटरडे को अर्थ आवर डे मनाया जाता है। ये देखिए, हर वर्ष earth hour last Saturday of March month को मनाया जाता है। इस बार सत्ताईस मार्च को मनाया गया। थीम क्या है अर्थ आवर का? Climate change to save earth, इतना याद रखिएगा। Earth hour world fund for nature W W F W W F द्वारा मनाया जाता है। इसमें एक घंटे के लिए लाइट्स, अननेसेसरी लाइट्स ऑफ कर दी जाती हैं साढ़े आठ से साढ़े नौ। अर्थ आवर याद रखिएगा। वर्ल्ड वाइड फंड की बात करें, नाइनटीन सिक्सटी वन में स्थापना हुई, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है, सीईओ है कार्टर रॉबर्ट। अच्छा, अर्थ आवर डे इस बार 27 मार्च को मनाया गया। इसके अलावा वर्ल्ड थिएटर डे 27 मार्च को हर वर्ष मनाया जाता है। इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट की स्थापना इसी दिन हुई थी। कहाँ पे है? फ्रांस में, इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट। यह क्वेश्चन है David Malan ICC men's T twenty player ranking में टॉप स्थान हासिल किया डेविड मलन ने। इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, बस इतना ही याद रखना है। डेविड मलन कहाँ के प्लेयर हैं? इंग्लैंड से। आईसीसी टी ट्वेंटी प्लेयर रैंकिंग में टॉप स्थान हासिल किया है। बाकी ये कोहली को चौथा स्थान मिला है, ठीक है। रोहित तीसरे प्लेस पे आ गए हैं। आईसीसी की बात करें 1909 में स्थापना हुई, दुबई में हेडक्वार्टर है। मनु सावनी हट चुके हैं, ग्रेग बार्कले हैं चेयरपर्सन, न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं ग्रेग बार्कले। यह क्वेश्चन है, बांग्लादेश ने अपना 50वां इंडिपेंडेंस ईयर सेलिब्रेट किया है। बांग्लादेश को इंडिपेंडेंस कब मिली थी? 1971 में। इंडिया ने पाकिस्तान को दो भागों में विभाजित कर दिया था, दो कंट्री बन गई थी, पाकिस्तान और बांग्लादेश। इससे पहले ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान था। बांग्लादेश 50 वर्ष सेलिब्रेट कर रहा है अपने इंडिपेंडेंस के। Sheikh Mujibur Rahman father of nation की बर्थ एनिवर्सरी है 26 मार्च को, उसी दिन सेलिब्रेट। तो बांग्लादेश का जो इंडिपेंडेंस डे है वो 26 मार्च को मनाया जाता है। 25 मार्च की रात को आज़ाद हुए थे 1971 को, पाकिस्तान मिलिट्री है। तो ये सब अपने आप में बहुत बड़ी बात है। शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के founder, first president, prime minister सब कुछ थे। बांग्लादेश यहाँ मैप में देख लीजिए, कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका, प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना, प्रेसिडेंट है अब्दुल हमीद। इंडिया बांग्लादेश ने 5 एमओयू साइन किए हैं, ये देख लीजिए, इतने सारे हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट, आईसीटी, बहुत। यह क्वेश्चन है 2021 में E Y entrepreneur of the year award किसको दिया गया है? 2021 का E Y entrepreneur of the year award मिला है हर्ष सी मारीवाला को मिला है मेरे ख्याल से। हर्ष सी मारीवाला जो कि चेयरमैन है किसके? मारिको के। इनको E Y entrepreneur of the year award 2021 में सम्मानित किया गया है। ये है Harsh C Mariwala. E Y Ernst and Young entrepreneur of the year award दिया गया है। अर्नेस्ट एंड यंग की बात करें, लंदन इसका हेडक्वार्टर है। 2020 में Ernst and Young entrepreneur of the year award किसको मिला था? किरण मजूमदार शॉ को, जो कि बायोकॉन की फाउंडर है। और इस बार हर्ष सी मारीवाला को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ने ला परोस नेवल एक्सरसाइज में पहली बार या फिर नेवल वॉर गेम में पहली बार पार्टिसिपेट किया है। इसको किसने ऑर्गेनाइज किया है? ला परोस नेवल वॉर गेम इसको ऑर्गेनाइज किया गया है फ्रांस द्वारा मेरे ख्याल से। ये देख लीजिए, इंडिया ने फ्रांस द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाने वाले ला परोस नेवल वॉर गेम में पहली बार पार्टिसिपेट किया है। ये ला परोस naval war game Bay of Bengal में ऑर्गेनाइज किया जाएगा अप्रैल में। तो अप्रैल में ऑर्गेनाइज किया गया ला परोस एक्सरसाइज, फ्रांस ऑर्गेनाइज करेगा, इंडिया के साथ ये सारी कंट्रीज भी पार्टिसिपेट करेंगी। देखिए नेवल एक्सरसाइज है, इसके साथ ला परोस के साथ वरुण एक्सरसाइज आपको पता ही है वो भी होगी, जो कि इंडिया फ्रांस की नेवल एक्सरसाइज है। इस बार इसमें यूएई भी पार्टिसिपेट कर रहा है इंडिया के साथ। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस, जो कि सीन नदी के किनारे है। करेंसी है euro, president Emmanuel Macron. Next question है आईएसएसएफ वर्ल्ड कप, अभी तक बता रहे थे कि नई दिल्ली में हो रहा कौन सा एडिशन हो रहा है, थर्टी फिफ्थ, देख लेते हैं। ISSF world cup international shooting sport federation, इसका वर्ल्ड कप दिल्ली में हो रहा है, पैंतीसवां एडिशन। तो रानी सोरबत महाराष्ट्र से हैं, चिंकी यादव एमपी से हैं, मनु भाकर हरियाणा से हैं। और याद रखिएगा ये सब कहाँ से हैं, ये सब शूटर हैं। स्टेट तो आप याद ही नहीं रख पाएंगे, खैर शूटर हैं इतना याद रखिएगा।
जो आईएसएस वर्ल्ड कप हुआ है 21 गोल्ड मेडल जीते हैं इन्होंने और ओलंपिक में एक भी नहीं जीता। आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 1986 से शुरुआत हुई थी, पहला एडिशन मैक्सिको में हुआ था, इस बार थर्टी फिफ्थ एडिशन हो रहा है कहाँ पे? न्यू दिल्ली में, इतना रखना है। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल इसके बाद सोलहवीं ग्लोबल विंड रिपोर्ट जारी की है। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रसेल्स में। कहाँ पे है? ब्रसेल्स में। देख लेते हैं, हाल ही में ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल द्वारा सोलहवीं ग्लोबल विंड एनर्जी रिपोर्ट जारी की गई है। इसमें बताया गया है कि 2020 जो है अभी तक का बेस्ट ईयर रहा है हिस्ट्री का ग्लोबल विंड इंडस्ट्री का। इसके तहत 93 गीगावाट की 93 गीगावाट इंस्टॉल की गई है कैपेसिटी, जो कि लास्ट ईयर से 53% अधिक है। तो 93 गीगावाट की विंड एनर्जी इंस्टॉल की गई है। वर्तमान में 743 गीगावाट की विंड पावर कैपेसिटी है पूरे वर्ल्ड में, जो कि 1.1 बिलियन CO2 को एनुअली रिलीज होने से रोकती है। वर्ल्ड को 180 गीगावाट विंड एनर्जी चाहिए हर वर्ष, ताकि 2 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे हम कार्बन को मतलब कि CO2 लेवल को बढ़ने से रोक चुके हैं। और 2050 तक जीरो कार्बन एमिशन अचीव करने के लिए हमें 280 गीगावाट विंड एनर्जी चाहिए। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल 2005 में स्थापना हुई, ब्रसेल्स में हेडक्वार्टर है, बेन बैकवेल इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh annual summit of net health, इसको हाल ही में किसने एड्रेस किया है? Seventh annual summit of net health, इसको एड्रेस किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा। ये देख लीजिए, नेट हेल्थ की सेवन एनुअल समिट हुई है। इसका फोकस था Indian health system expansion in post covid era. तो डॉक्टर हर्षवर्धन ने नेट हेल्थ की सेवन समिट को एड्रेस किया है। डॉक्टर हर्षवर्धन इन्होंने ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव लॉन्च किया है टीबी मुक्त भारत के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है महेंद्रगिरी, ये राजाजी टाइगर रिजर्व के रेंज ऑफिसर हैं, इनको राजाजी टाइगर अवार्ड दिया गया है। ये कहाँ पे है? राजाजी टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तो राजाजी टाइगर रिजर्व है उत्तराखंड में। कहाँ पे है? उत्तराखंड में। देख लेते हैं, ये हैं महेंद्रगिरी, ये राजाजी टाइगर रिजर्व उत्तराखंड के क्या है? रेंज ऑफिसर। इनको इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड मिला है। क्यों? टाइगर कंजर्वेशन के लिए बहुत बेहतरीन काम किया है महेंद्रगिरी। राजाजी टाइगर रिजर्व में रेंज ऑफिसर है, याद रखिएगा। आईयूसीएन और world commission for protect area, इनके द्वारा ये इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड दिया गया है। आईयूसीएन की बात करें, 5 अक्टूबर 1948 को स्थापना हुई, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है और सीईओ है ब्रूनो ओबेल्डे। आईयूसीएन की रेड डाटा बुक के लिए आईयूसीएन को जाना जाता है, जिसमें 1964 से स्पीसीज को लिस्ट किया जा रहा है। तो याद रखिएगा, international ranger award Rajaji tiger park के महेंद्रगिरी को दिया गया है, जो कि कहाँ पे है? उत्तराखंड में। बनाना फेस्टिवल किस इंडियन स्टेट में हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया है? तो बनाना फेस्टिवल हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया है मेरे ख्याल से यूपी में। ये देख लीजिए, बनाना फेस्टिवल कुशीनगर में ऑर्गेनाइज किया गया है। 2018 में one district one product scheme के तहत कुशीनगर से बनाना को चुना गया था और काला राइस फेस्टिवल सिद्धार्थनगर से चुना गया था। ये देखिए, बनाना फेस्टिवल कहाँ पे? यूपी में मनाया गया है। देखिए, one district one product scheme को यूपी ने लॉन्च किया था। बाकी यूपी का ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। इंडिया के first female chief minister Sucheta Kripalani, India की फर्स्ट फीमेल गवर्नर सरोजिनी नायडू कहाँ पे? यूपी में नहीं थी। अगला क्वेश्चन है एवर गिवन, ये जायंट कंटेनर शिप है। हाल ही में इन्होंने सुएज कैनाल में ट्रैफिक को ब्लॉक कर दिया है। सुएज कैनाल की लेंथ कितनी है? तो सुएज कैनाल की लेंथ आप याद रखिएगा, ये है आपकी टोटल 193 किलोमीटर। ये देखिए, स्वेज कैनाल की लेंथ है 193 किलोमीटर। उससे पहले देख लीजिए, बहुत बड़ा एक एवर गिवन, एवर गिवन नाम का कंटेनर शिप था जिसने स्वेज कैनाल को ब्लॉक कर दिया। एक बार आप देख पा रहे हैं, ये एवर गिवन नाम जो है दिया गया था पैनामियन कंटेनर शिप, पनामा का कंटेनर शिप था एवर गिवन, इसलिए नाम दिया गया था। बहुत बड़ा शिप था, स्वेज कैनाल को ब्लॉक कर दिया। स्वेज कैनाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए रेड सी को मेडिटेरेनियन सी से जोड़ती है, इजिप्ट के अधिकार क्षेत्र में आती है, याद रखिएगा। एक सौ तिरानवे किलोमीटर की Suez canal. Suez canal actually first canal है जो कि डायरेक्टली मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ती है। 1869 में नेविगेशन स्टार्ट हो गया था, 1869 याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।